अच्छा, क्या घोसी उपचुनाव को मतलब 2024 के सेमीफाइनल माना जाए?
ये कि इसको चाहे आप चौबीस का मानिए चाहे सत्ताईस का मानिए। आज अखिलेश यादव जी जो कभी एसी से बाहर नहीं निकलते थे, राम गोपाल यादव जी, शिवपाल यादव जी कभी लखनऊ छोड़ के आते नहीं थे, बड़े से बड़े धुरंधर आज गांव में जा कर के, राजभर बस्तियों में जा कर के वोट मांग रहे हैं। गुप्ता बीजेपी के साथ है, ब्राह्मण समाज बीजेपी के साथ है, माननीय मुख्यमंत्री जी की बिरादरी ठाकुर साहब सब बीजेपी के साथ हैं। सपा के के वोट देता
सपा को ना दे के वोट।
अब वो इससे भी वो <laughs> उनकी जमानत जब्त हो गई है, साइकिल अब एकदम समाप्त हो गई है, चलने लायक नहीं बची है, रिम सिम एकदम उखड़ गया है।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुराग और आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज़ Janta ki Aawaz. आज हमारे बीच सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के प्रदेश प्रमुख महासचिव Sandeep Rajbhar जी मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अच्छा सर, घोसी उपचुनाव कैसा रहा?
बढ़िया था, अच्छा था। हाँ, वहाँ माहौल ठीक था।
अच्छा, क्या घोसी उपचुनाव को मतलब 2024 के सेमीफाइनल माना जाए?
देखिए, अभी लड़ाई जारी है, ठीक। हम लोगों का प्रयास था अच्छा से अच्छा से अच्छा रिजल्ट आना, वो आ गया। अब चुनाव तो बीत गया है, अब रिजल्ट आना बाकी है। ये है कि ये तो देश और प्रदेश का एक सियासत बन गया था घोसी उपचुनाव जो है। यह कि इसको चाहे आप चौबीस का मानिए चाहे सत्ताईस का मानिए, टारगेट हमारा वही है आने वाले समय में कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर। आपको पता होगा कि इतना उपचुनाव हुआ, कभी देश और प्रदेश की सियासत कभी यहाँ के क्षेत्र में प्रचार नहीं किया था, लेकिन आपने यहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी को भी देखा, क्योंकि भाई उनकी मजबूरी है, सत्ता भी सरकार भी है। दूसरी बात, आज अखिलेश यादव जी जो कभी एसी से बाहर नहीं निकलते थे, राम गोपाल यादव जी, शिवपाल यादव जी कभी लखनऊ छोड़ के आते नहीं थे, बड़े से बड़े धुरंधर आज गांव में जा कर के, राजभर बस्तियों में जा कर के वोट मांग रहे हैं। कहने का मतलब कहीं ना कहीं सपा कमज़ोर दिख रही है, है ना। ये इसलिए दिख रही है कि माननीय ओम प्रकाश राजभर ने मजबूर कर दिया ज़मीन पे उतरने के लिए। ये लोग आज गांव-गांव में जा कर के जन चौपाल के माध्यम से जगाने का प्रयास कर रहे हैं कि आइए अब हमको वोट दे दीजिए। जब ये सत्ता में थे तब गरीबों के बारे में नहीं सोचे, व्यवस्था के बारे में नहीं सोचे, अधिकार के बारे में नहीं सोचे। आज इनको चिंता है कि अगर हम ये जीतेंगे तो चौबीस का सेमीफाइनल माना जाएगा, उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है।
अच्छा, दो हज़ार लो दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में आप जनता में किन मुद्दों को लेकर जाएंगे?
हमारा देखिए पहला मुद्दा जो था, हम उसी मुद्दे को लेकर आज भी हैं। एक सामान्य शिक्षा, जूता मोजा टाई वजीफा बेल्ट कापी किताब सारी व्यवस्था एक से एम ए तक फ्री निःशुल्क शिक्षा। अगर एक नेशन है तो एक एजुकेशन हो, एक शिक्षा, एक समान शिक्षा, किसी जाति धर्म का हो, जाति बिरादरी को हटा करके एक समान शिक्षा।
हम्म, हम्म।
जब तक एक समान शिक्षा नहीं होगा तब तक देश का विकास नहीं होगा। ये हम लोग कानून बनाना चाहते हैं।
और दूसरा?
दूसरा मुद्दा देखिए, हम लोग हैं अगर इस देश के निवासी हैं तो हम लोग को हिस्सा मिले के चाहिए। हम उस चीज़ की लड़ाई लड़ रहे हैं कि अगर हम लोग इस देश के निवासी हैं, वोट देते हैं तो सारी व्यवस्था एक सामान्य हो गरीबों के लिए। यह दोहरी राजनीति हम लोग जो चाह रहे हैं, दोहरी राजनीति ख़त्म करके इस विषय पे माननीय ओम प्रकाश राजभर जी लगे भी हुए हैं। मुख्यमंत्री से बराबर बातचीत हो रहा, प्रधानमंत्री जी से भी बात हो रहा है कि गरीबों को ज़्यादा से ज़्यादा व्यवस्था मिले, हिस्सा मिले, अधिकार मिले, कोई वैकेंसी आए, कोई व्यवस्था आए, उसमें इनकी हिस्सेदारी हो, किसी जाति धर्म का हो।
जो राजभर समाज की जो राजभर जाति को एस टी एस टी में शामिल करने का पारित करने के लिए माननीय योगी जी को दिए थे, क्या कब तक पारित हो जाएगा?
देखिए, हमारी गिनती सबसे बड़ी बात है गिनती। जब तक दिल्ली की पंचायत में गिनती हमारी नहीं होगी तब तक हिस्सा नहीं मिलेगा। माननीय ओम प्रकाश राजभर, आपको पता होगा, चाहे बसपा के नेता रहे हों, चाहे सपा के नेता रहे हों, किसी पार्टी के नेता जो राजभर समाज के थे, आज तक कभी लखनऊ तक फार्म नहीं भेजा गया था, ना लखनऊ से फार्म कभी दिल्ली गया था राजभर के लिए, खासकर राजभर समाज की हिस्सेदारी को लेकर के। लेकिन माननीय ओम प्रकाश राजभर राजभर के हित के लिए, सम्मान के लिए, राजभर नौजवान साथियों को व्यवस्था दिलाने के लिए जो हाई स्कूल इंटर या बी एम में, बी एस सी में से टेट क्वालिफाई, नेट क्वालिफाई या डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, कलेक्टर की कोचिंग कर रहे हैं, इनकी व्यवस्था के लिए, इनको अधिकार दिलाने के लिए आज तक लखनऊ से कभी फार्म दिल्ली नहीं गया था। लेकिन ओम प्रकाश राजभर लखनऊ से दिल्ली फार्म प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भिजवा दिए हैं। अब वहाँ कमी क्या है? कमी ये है कि हमारा लखनऊ दिल्ली की पंचायत में कोई सदस्य नहीं है। अब सदस्य हमारा चौबीस में हो जाएगा, हम लोग लड़ झगड़ के वहाँ से पास करवा लेंगे, हमारे गरीबों का व्यवस्था हो जाएगा।
अच्छा, उत्तर प्रदेश राजनीति में बड़े बड़े महारथी घोसी उपचुनाव में प्रचार करने के लिए आए थे, तो क्या इसको चुनाव प्रतिष्ठा का चुनाव कहा जाए?
देखिए, हर कोई ये तो सम, इज्जत का सवाल था, लेकिन चुनाव कहाँ था?
क्यों चुनाव नहीं, मतलब
चुनाव इसलिए नहीं था कि वहाँ पैंसठ हज़ार राजभर हैं, चौवन हज़ार से ज़्यादा चौहान हैं, ठीक, गुप्ता बीजेपी के साथ है, ब्राह्मण समाज बीजेपी के साथ है, माननीय मुख्यमंत्री जी के बिरादरी ठाकुर साहब सब बीजेपी के साथ हैं, सपा के के वोट देता?
सपा को ना दे के वोट।
अब वो इससे भी वो <laughs> उनकी जमानत जब्त हो गई है, साइकिल अब एकदम समाप्त हो गई है, चलने लायक नहीं बची है, रिम सिम एकदम उखड़ गया है, इसलिए अब वो हार जाएँगे।
आप इतनी चुनौती के साथ कैसे कैसे थे?
अरे मैं वहाँ घूम चुका हूँ, हर गांव में, हर गली मोहल्ला में घूम चुका हूँ, आधे से ज़्यादा यादव नहीं वोट किया है। अब बताइए, जिस मुसलमान के भरोसे कूदते थे सैकड़ों की तादाद में, अभी चार छः दिन हुआ लोग पार्टी बीजेपी ज्वाइनिंग किए, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी ज्वाइनिंग, मेरे सामने की बात है, तो के सपा के वोट देता हूँ?
अभी शिवपाल यादव ने कहा था कि वहाँ पर जो है सुधाकर सिंह जीत रहे हैं, दारा सिंह हार रहे हैं।
खाली न्यूज़ चैनल पे जीत रहे हैं ना, ज़मीन पे नहीं ना जीत रहे हैं। वो तो आठ तारीख को जब बुथवा खोलेगा तब ना पता लगेगा। शिवपाल यादव जी कभी गए थे वोट मांगने?
नहीं गए थे।
कभी गए थे? इसके पहले गए थे कभी उपचुनाव में कभी लगे थे? इनके सगे भाई यहाँ आजमगढ़ से चुनाव लड़े थे उपचुनाव, ना अखिलेश यादव जी कभी आए, ना शिवपाल यादव जी कभी आए, ना प्रोफेसर साहब राम गोपाल जी आए, कभी नहीं दिखे। लेकिन क्या मजबूरी रही कि प्रदेश की बड़ी सी बड़ी हस्ती इसमें माननीय अखिलेश यादव जी भी गए थे। सोचिए, कभी जो एसी से बाहर नहीं निकलते थे, ऐसे बड़ी बड़ी धुरंधर हस्तियाँ जा कर के उपचुनाव में वोट मांग रहे हैं, गली गली में घूम रहे हैं कि भैया हमको दे दीजिए। मजबूरी यही थी कि ओम प्रकाश राजभर की ताकत को ये पहचान गए। आने वाले समय में ना लोकसभा में खाता खुलेगा, ना सत्ताईस में खाता खुलेगा, ये सरकार अभी इनकी बनने वाली नहीं है।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय संदीप जी का। माननीय संदीप जी का कहना है कि घोसी उपचुनाव में जो है वहाँ पर बीजेपी जो है अपना परचम लहराएगी और बीजेपी की जो है सरकार वहाँ पर बनेगी। मैं हूँ अनुराग, आप देखते रहिए पब्लिक न्यूज़ Janta ki Aawaz.
Audio Jungle. Audio Jungle.